नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आपकी योजना आपकी सरकार के पहला चरण में उन्नीस लाख लोगों ने किया आवेदन। राज्य सरकार द्वारा 12 अक्टूबर से आरंभ आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान का पहला चरण 22 अक्टूबर को पूरा हो गया है। दूसरा चरण अब एक नवंबर से आरंभ होगा। पहले चरण में कुल उन्नीस लाख छप्पन हज़ार नौ सौ अठारह लोगों ने आवेदन दिया, जिसमें नौ लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ अठहत्तर आवेदनों का निष्पादन हो गया। वहीं नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे आवेदन लंबित हैं, जबकि उन्नीस हज़ार नौ सौ इकतालीस आवेदन रद्द कर दिए गए। इस दौरान राज्य भर में छब्बीस सौ उनहत्तर कैंप का आयोजन किया गया। बता दें, दस दिवसीय कैंप में सर्वाधिक आवेदन राज्य सरकार द्वारा शुरू किए सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के लिए आए। यह योजना सरकार की प्राथमिकता में भी थी, जिसमें स्कूली छात्राओं से आवेदन लेना था। इस योजना के तहत कुल दो लाख दस हज़ार तीन सौ सतासी आवेदन आए हैं, जिसमें सत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर आवेदनों का निष्पादन कर दिया गया। बता दें, एक लाख उनचालीस हज़ार चार सौ संतावन आवेदन की जांच चल रही है, जिसमें सात सौ पचपन आवेदन रद्द भी कर दिए गए। वहीं नए किसान क्रेडिट कार्ड के लिए भी सत्ताईस हज़ार दो सौ दो आवेदन आए हैं, जिसमें छियानवे सौ चौंतीस किसानों को केसीसी तत्काल दे दिया गया है। सरकारी स्कूलों में किक फॉर Jharkhand का होगा आयोजन। राज्य सरकार की शिक्षा विभाग खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सरकारी विद्यालय के विद्यार्थियों के लिए किक फॉर Jharkhand का आयोजन करेगी। यह आयोजन पहले स्कूल स्तर पर होगा, इसके बाद प्रखंड स्तर पर। यहाँ बेहतर प्रदर्शन करने वाले जिला स्तर पर होने वाले प्रतियोगिता में भाग लेंगे। इसके बाद राज्य स्तरीय प्रतियोगिता के लिए चयन किया जाएगा। बता दें, किक फॉर Jharkhand के आयोजन के लिए जिला को तिरासी लाख सैंतीस हज़ार छः सौ रुपये आवंटित किया गया है। इसमें प्रखंड स्तर आयोजन के लिए एक लाख अस्सी हज़ार रुपये, वहीं विद्यालय स्तर पर दस लाख उनहत्तर हज़ार छः सौ रुपये खर्च किए जाएंगे। वहीं स्पोर्ट्स सामग्री की खरीदारी के लिए सत्तर लाख अठासी हज़ार रुपये आवंटित किए गए हैं। बता दें, जिला स्तरीय प्रतियोगिता के लिए दस हज़ार रुपये प्रति प्रखंड को दिया जाएगा। स्टेट लेवल के लिए पचास हज़ार रुपये लिया जाएगा। Jharkhand राज्य सहकारी बैंक अब सीएनटी जमीन पर भी देगा ऋण। Jharkhand राज्य सहकारी बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए अच्छी पहल की है। बैंक की ओर से अब सीएनटी जमीन पर भी ऋण मिल सकेगा। यह ऋण अधिकतम 20 लाख रुपए तक मिलेगा। यह ऋण वैसे शिक्षकों को दिया जा रहा है जो एसटी या एससी कैटेगरी में है। साथ ही उनकी सैलरी बैंक में जमा जा रही है। खास बात यह है कि ऋण को एक से दो दिनों के अंदर मंजूर किया जा रहा है। यही नहीं, लोन के पूर्व भुगतान पर कोई चार्ज भी नहीं लिया जाएगा। हालांकि पूर्व भुगतान पर कई बैंक चार्ज लेते हैं। बैंक के अधिकारियों ने कहा है कि यह ऋण अन्य एससी या एसटी कैटेगरी को भी सीएनटी जमीन पर मिलेगा। हालांकि ऐसे ग्राहकों से शत प्रतिशत सिक्योरिटी ली जाएगी। मतलब यह कि जितना उन्हें ऋण दिया जा रहा है उतना राशि की सिक्योरिटी ली जाएगी।
Jharkhand में 9 लाख गरीब परिवारों को नहीं मिल रही चीनी। दीपावली व छठ पर्व पर भी Jharkhand के गरीबों की थाली में नमक व चीनी गायब है। बता दें, राज्य के अंत्योदय परिवारों के लगभग 9 लाख कार्डधारियों को सात माह यानी अप्रैल से चीनी नहीं मिली है। वहीं दो माह से नमक भी नहीं मिल पाया। चीनी में भी बैकलॉग चल रहा है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत अंत्योदय परिवार को प्रति परिवार प्रति माह एक किलोग्राम चीनी अनुदानित दर पर उपलब्ध कराई जाती है। वर्तमान में इस योजना का संपोषण रिवॉल्विंग फंड से किया जा रहा है। बता दें, नमक वितरण योजना वित्तीय वर्ष 2011-12 से शुरू की गई। वर्तमान में इस योजना के तहत राज्य के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े परिवारों को प्रति परिवार प्रति माह एक किलोग्राम फ्री फ्लो आयोडीन युक्त नमक एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बांटना है। दीपावली पर रिम्स के डॉक्टर अलर्ट मोड में। दीपावली को लेकर रिम्स के बर्न वार्ड में विशेष तैयारी है। स्वास्थ्य विभाग ने 23 व 24 अक्टूबर को मेडिकल कॉलेज अस्पताल से लेकर सीएचसी तक को अलर्ट मोड पर रखा है। रिम्स के चिकित्सा अधीक्षक ने विशेष सर्कुलर जारी किया है। Emergency surgery, ICU, medicine ICU, trauma centre व बर्न वार्ड के चिकित्सकों और कर्मियों को विशेष निर्देश दिए गए हैं। सर्कुलर में पीओडी, एमओडी और पीजीओडी को अपने स्तर पर ड्यूटी में तैनात रहने को कहा गया है। बता दें, चिकित्सा अधीक्षक ने बताया है कि दीपावली के दिन बर्न केस के मामले बढ़ जाते हैं। रिम्स के बर्न वार्ड में 16 बेड को रिजर्व रखा गया है। दीपावली के दिन 12 डॉक्टर बर्न वार्ड में तैनात रहेंगे। Jharkhand में अगले माह से आने लगेंगे प्रवासी पक्षी। Jharkhand में नवंबर माह के पहले सप्ताह से प्रवासी पक्षियों का आना शुरू हो जाता है। राज्य में कई ऐसे जलाशय हैं जहां विदेशी पक्षियां आती हैं। इनके आने का सीजन नवंबर से लेकर जनवरी तक का है। इस दौरान इस पर नज़र रखी जाती है। देखा जाता है कि कौन-कौन की पक्षियां Jharkhand की हैं। इसके लिए 2015 से लेकर 2018 तक वन विभाग ने पहल शुरू की थी। पक्षियों पर नज़र रखने के लिए एजेंसियां या निजी लोगों से संपर्क कर पक्षियों की फोटोग्राफी कराई जाती थी। पिछले तीन साल से यह पहल नहीं हो रही है। इस कारण पक्षियों के आने की आधिकारिक सूचना नहीं मिल पाती। बता दें, 2018 तक वन विभाग सभी जिला वन प्रमंडल पदाधिकारियों को एक निर्देश देता रहा है कि इस काम के लिए एजेंसी के लोगों को हर तरह की सुविधा दी जाएगी। Jharkhand के अपराधी अमन साहू के इक्यासी ठिकानों पर छापेमारी। एंटी टेररिस्ट स्क्वाड की टीम ने शनिवार को पलामू सेंट्रल जेल में बंद गैंगस्टर अमन साहू उर्फ अमन साहू के गुर्गों, शूटरों और करीबियों के आठ जिलों में स्थित इक्यासी स्थानों पर छापेमारी की। छापेमारी के दौरान जांच एजेंसी ने अमन साहू गिरोह से संबंधित कागजात, गिरोह के सदस्यों के वाहनों से मिली दस्तावेज सहित अन्य महत्वपूर्ण चीजें बरामद की है। इनके जरिए एटीएस को गिरोह के लोगों की अवैध कमाई का भी पता चला है। साथ ही उनके निवेश और बेनामी संपत्तियों की भी जानकारी हाथ लगी है।
एनटीपीसी नॉर्थ कर्णपुरा की पहली यूनिट से बिजली उत्पादन शुरू। शिलान्यास के 23 साल बाद एनटीपीसी के नॉर्थ कर्णपुरा पावर प्लांट की पहली यूनिट से बिजली उत्पादन शुरू हो गया है। 21 अक्टूबर की शाम सात बजे से यूनिट को चालू कर करंट को ग्रिड तक सफलतापूर्वक ट्रांसफर किया गया। 660 मेगावाट क्षमता की पहली यूनिट से पहले दिन 121 मेगावाट बिजली उत्पादन हुआ। इतने वर्षों बाद इस पावर प्लांट से बिजली उत्पादित होते देखे एनटीपीसी के अधिकारियों और कर्मियों में खुशी की लहर लौट गई है। बता दें, मौके पर एनटीपीसी के क्षेत्रीय कार्यकारी निदेशक ए के गोस्वामी और मुख्य प्रबंधक तजिंदर गुप्ता के नेतृत्व में टीम नॉर्थ कर्णपुरा ने यह सफलता हासिल की है। चाईबासा सामूहिक दुष्कर्म में पुलिस ने पांच को लिया हिरासत में। चाईबासा हवाई अड्डा मैदान में दोस्त संग घूमने गई आदिवासी युवती सॉफ्टवेयर इंजीनियर से सामूहिक दुष्कर्म में पुलिस 48 घंटे बाद भी खाली हाथ है। एसपी आशुतोष शेखर ने एसआईटी का गठन कर शीघ्र गिरफ्तारी का आदेश दिया है। बता दें, चाईबासा एसडीपीओ दिलीप खलखो, जगन्नाथपुर एसडीपीओ इकुड़ डुगडुग व एसएसपी सुमित कुमार अग्रवाल के नेतृत्व में एसआईटी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है। वहीं टेक्निकल टीम की भी मदद ली जा रही है। दो दिनों में पुलिस ने हवाई अड्डा के आसपास के गांवों के लगभग एक दर्जन संदिग्ध युवाओं को हिरासत में लेकर पूछताछ की है। हालांकि सुराग नहीं मिलने पर उन्हें छोड़ दिया जा रहा है। युवाओं के परिजन व ग्रामीणों का मुफस्सिल थाना के बाहर जमावड़ा लगा रहा है। अयोध्या में पीएम मोदी करेंगे श्री राम का राज तिलक, 15 लाख दीप का रिकॉर्ड। अयोध्या का छठा दीपोत्सव रविवार को होगा। पीएम नरेंद्र मोदी इस दीपोत्सव के साक्षी बनेंगे। बता दें, 15 लाख दीप प्रज्वलित करके अयोध्या में विश्व रिकॉर्ड बनेगा। वहीं पीएम मोदी श्री राम का राज तिलक करेंगे। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, सीएम योगी आदित्यनाथ, कई देशों के राजदूत भी इस मौके पर मौजूद रहेंगे। इस दौरान लेजर शो और रंगीन रोशनी से पूरी अयोध्या जगमग रहेगी। बता दें, भगवान श्री राम के राज तिलक के लिए अयोध्या तैयार है। रामकथा पार्क श्री राम की अगवानी के लिए तैयार है। श्री राम पुष्पक विमान रूपी हेलीकॉप्टर से सीता माता और अपने भाइयों लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न के साथ रामकथा पार्क में उतरेंगे। पीएम मोदी श्री राम का राज तिलक करेंगे। अयोध्या में इस बार छठा दीप उत्सव हो रहा है। इस बार 15 लाख दीप प्रज्वलित करके विश्व रिकॉर्ड बनाया जाएगा। अकाल मौत से बचने के लिए छोटी दीपावली पर यम को दिखाया दिया। दीपावली को लेकर चाहुओर उत्सव का वातावरण है। बाजार से लेकर घर तक जगमग नजर आ रहे हैं। वहीं रंग बिरंगी रोशनी से रांची व झारखंड के हर गांव शहर की खूबसूरती देखने बन रही है। बता दें, पटाखेबाजी भी शुरू हो गई है। 24 अक्टूबर को दीपोत्सव यानी दीपावली मनाया जाएगा। इससे एक दिन पूर्व आज रविवार को छोटी दीपावली है। परंपरा अनुसार हर साल कार्तिक महीने के चतुर्दशी को छोटी दीपावली मनाई जाती है। इस वर्ष यह तिथि रविवार यानी आज है। आज यम को दीपक दिखाने की परंपरा रही है। अपने घर की पहले साफ सफाई कर फिर शाम में घर के बाहर गाय के गोबर से निर्मित दीपक जलाएं। हिंदू संस्कृति में यह मान्यता है कि छोटी दीपावली के दिन यम को दीपक दिखाने से सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। इतना ही नहीं, घर परिवार में किसी व्यक्ति की अकाल मौत नहीं होती, इसलिए आज के दिन यम को दीपक दिखाए जाते हैं। Jharkhand सरकार का पटाखा फोड़ने के नियम का करे पालन, वरना जेल जाना तय। दीपावली पर जमकर आतिशबाजी कीजिए, लेकिन Jharkhand सरकार के नियम कायदों का भी जरूर ख्याल रखें, वरना आपको जेल की हवा खानी पड़ सकती है। दरअसल Jharkhand सरकार के राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने पर्व त्यौहार के मौके पर पटाखा फोड़ने को लेकर कुछ नियम बना रखे हैं। यह कदम जनहित और लोगों के स्वास्थ्य हित में बनाए गए हैं। सभी तरह के मौके पर यह नियम कायदे लागू होते हैं, केवल दीपावली पर ही नहीं। मालूम हो कि Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने दीपावली के मौके पर पटाखों को लेकर एक महत्वपूर्ण सूचना जारी की है। इसमें कहा गया है कि Jharkhand में केवल उन्हीं पटाखों की बिक्री होगी जिनकी ध्वनि सीमा 125 डेसिबल से कम है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.